गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. आज मैं बात करूंगा फैट के डाइजेशन के बारे में। सबसे पहले मैं बात करूंगा कि आपकी जो इंटेस्टीन है या आपकी जो बॉडी है फैट को डाइजेस्ट कैसे करती है। इन उसके बाद बात करूंगा नेक्स्ट वीडियो में कि वो कौन से ऐसे पांच सिम्टम्स हैं या साइंस हैं जो इंडिकेट करते हैं कि आपका फैट का जो डाइजेशन है या फैट के डाइजेशन की जो प्रोसेस है वो परफेक्ट नहीं है। तो सबसे पहले देखिए कि फैट का डाइजेशन कैसे होता है। नाउ ये बात बिल्कुल सही है कि फैट का जो डाइजेशन है वो इज ए प्रॉब्लमेटिक इशू, वो हमें समझने की जरूरत है। ये बिल्कुल बात सही है कि जब हेल्दी ईटिंग की बात होती है, ये बात होती है कि मैं तो बहुत हेल्थ कॉन्शियस हूं और मैं तो बहुत हेल्दी ईटिंग में विश्वास रखता हूं, तो जो फैट्स हैं वो बहुत अच्छी रेपुटेशन एंजॉय नहीं करते। ऐसा माना जाता है कि फैट अगर आप खाते हैं तो आप गलत खाते हैं, अगर आप फैट खाते हैं तो आपको हार्ट की बीमारी होगी, अगर आप फैट खाते हैं तो आपको मोटापा होगा, और अगर आप फैट्स ज्यादा खाते हैं तो आपको दुनिया की बीमारियां होंगी। क्या आप भी ऐसा समझते हैं कि सच्चाई है? क्या आप समझते हैं कि फैट आप जब भी खाएंगे तो ये प्रॉब्लम्स खड़ी होंगी? It's a very debatable issue. Debatable in the sense कि हम जो भी खाते हैं उसमें तीन मैक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। जो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं वो वो हैं जो हमारी बॉडी को चाहिए। हमारी बॉडी को जो मैक्रो न्यूट्रिएंट चाहिए उसमें number one is the carbohydrates, number second one are the proteins, number third one are the fats. जो फैट्स हैं वास्तव में मैक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं, तो इसलिए आप ये नहीं कह सकते कि मैं सब करूंगा लेकिन फैट्स को हंड्रेड परसेंट अवॉइड कर दूंगा, क्योंकि ऐसी खाने की कोई चीज नहीं है जिसमें फैट नहीं हो, पानी को छोड़ के। आप कुछ भी खाएंगे आपकी बॉडी में फैट तो जाएगा, और फैट इज नीडेड। अगर हम फैट को आई मीन देखें तो why they are important? They are important क्योंकि ये आपको एनर्जी देते हैं, क्योंकि कैलोरीज लेके चलते हैं। आपके जितने भी बॉडी के अंदर के ऑर्गन्स हैं, चाहे वो लिवर हो, चाहे किडनी हो, चाहे तिल्ली हो, इंटेस्टीन हो, लंग्स, कोई भी ऑर्गन ऐसा नहीं है, ब्रेन हो, उसके चारों तरफ के जो कुशन होने का काम है वो फैट ही करता है। ये फैट की लेयर ही है जो वास्तव में कुशन का काम करती है। स्किन के नीचे भी जो है ना कुशनिंग पूरी होती है, ये पूरी वास्तव में फैट क्रिएट करता है। और ये जो फैट है हेल्प करता है सेल्स को ग्रो करने में, इनको रिप्रोड्यूस करने में, तो इनको कुशन करके चलता है, इन प्रोटेक्ट करके चलता है। आपकी जो बॉडी है उसके जो टेम्परेचर का मेंटेनेंस है उसकी जिम्मेदारी फैट के ऊपर है। ये वास्तव में आपकी बॉडी को वार्म रखती है, क्योंकि ये इंसुलेट करके चलती है बॉडी को, तो आपकी जो बॉडी है वो वार्म रहती है। आपकी बॉडी में जितने भी हार्मोन्स बनते हैं वास्तव में उनके लिए फैट जरूर चाहिए। तो इसलिए फैट का जहां तक सवाल है, बिना फैट के काम नहीं चल सकता, क्योंकि ये मैक्रो न्यूट्रिएंट है।
ये कार्बोहाइड्रेट आपको चाहिए, आपको प्रोटीन चाहिए, आपको फैट्स भी चाहिए। आप जीरो fat diet पर नहीं सर्वाइव कर सकते और जीरो फैट नाम की डाइट कोई होती भी नहीं है। नाउ अगर हम ध्यान से देखें कि ऐसा कोई फूड नहीं है जिसमें कि फैट नहीं होता है। ये बात बिल्कुल सही है कि कुछ जो फैट्स होते हैं वो दे आर वेरी हेल्दी, कुछ जो फैट्स होते हैं they are not really healthy, और वो जो अनहेल्दी फैट्स हैं वो प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। हमें हमेशा समझने की जरूरत है कि वो कौन से ऐसी हेल्दी फैट्स हैं जो हमें लेना चाहिए और कौन से ऐसे अनहेल्दी फैट्स हैं जो हमें अवॉइड करना चाहिए। क्योंकि ये बात सही है कि अगर आप अनहेल्दी फैट्स बहुत ज्यादा मात्रा में लेते हैं तो ये आपकी हेल्थ की जो प्रॉब्लम है उसको बहुत सारी जो ना समस्याओं में खड़ा कर सकते हैं। तो जो अनहेल्दी फैट्स हैं वो प्रॉब्लमेटिक इशू हैं। लेकिन जहां तक हेल्दी फैट्स का सवाल है वो ऑप्टिमल अमाउंट में हमारी बॉडी की हेल्थ को ऑप्टिमम रखने के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद और मददगार होते हैं। लेकिन आप फैट खा तो सकते हैं, आप जो ना उसको निगलिए, चबाइए, अंदर भेजिए, लेकिन यह बात तो सही है ना कि आपकी जो इंटेस्टीन है वो इस, इसमें कैपेबल होना चाहिए कि आपने जो फैट खाया उसे वो पचाए, डाइजेस्ट करे और एब्जॉर्ब करे, तभी तो वो फैट आपकी बॉडी में लगेगा। बहुत सारी प्रॉब्लम्स ऐसी होती हैं कि आप जो फैट खाते हैं वो वास्तव में आपका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको ठीक से डाइजेस्ट नहीं कर पाता, इसलिए आपकी इंटेस्टिन उसको एब्जॉर्ब नहीं कर पाती एंड वास्तव में आपको फैट का इंडाइजेशन हो जाता है। ये क्रक्स ऑफ द प्रॉब्लम है। ये क्रक्स ऑफ द प्रॉब्लम है कि बहुत लोगों को फैट का इंडाइजेशन होता है। नाउ जो प्रोसेस है fat digestion की उसको ध्यान से देखिए। जो डाइजेशन की जो प्रोसेस है फैट की वो सीधा मुंह से ही चालू होती है। ऐसा नहीं है कि आप जो फैट खाते हैं वो पेट में जाके पचता है। जैसे ही आप कुछ खाते हैं उसमें जो फैट होता है तो जब आप चबाते हैं तो जो सलाइवा होता है आपके मुंह में, वास्तव में यहीं से फैट के ब्रेकडाउन की जो प्रक्रिया है इसको चालू कर देता है। यहीं से जो फैट है वो ब्रेकडाउन होना चालू हो जाता है। आपको समझने की जरूरत है कि जो जितने लिपिड्स होते हैं या फैट्स होते हैं वो वाटर सॉल्युबल नहीं होते हैं। वाटर ना इनको ब्रेक कर सकता है, पानी ना इनको ब्रेक कर सकता है, ना इनके एब्जॉर्प्शन में हेल्प कर सकता है, क्योंकि ये वाटर सॉल्युबल नहीं होते हैं। जब आप खाते हैं फैट तो वास्तव में आपका जो मुंह में जब पहुंचता है तो जो सलाइवा होता है, सलाइवा में दो एंजाइम्स होते हैं which are very important. Number one is the lingual lipase, the second one is the phospholipids. ये दोनों चीजें हैं जो वास्तव में जो फैट आपने खाया, आपने मुंह में उसको चबाया तो उसको छोटे-छोटे ड्रॉप्स में जो है कन्वर्ट कर देते हैं, उनको ब्रेक डाउन कर देते हैं और ड्रॉप्स में कन्वर्ट कर देते हैं। इसीलिए ये रिकमेंडेशन है कि आपको जो अपना खाना है वो धीरे-धीरे चबा चबा के खाना चाहिए। मतलब इनफैक्ट आयुर्वेदिक रिकमेंड करता है कि आप जो खाना खाएं तो एक जो आप मुंह में डालते हैं निवाला, उसको आपको बत्तीस बार चबाना चाहिए। आपको चबा चबा के खाना चाहिए, सो that जो आपके खाने में फैट है वो प्रॉपर डाइजेशन की जो प्रोसेस है उसमें स्ट्रीमलाइन हो सके।
नाउ जब आप खाना खाते हैं उसमें जो फैट जितना होता है जब स्टमक में पहुंचता है तो यहां जो डाइजेशन की प्रोसेस है वो और इंटेंसिफाई हो जाती है। इंटेंसिफाई से मतलब है और तेज हो जाती है। साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है कि 30% जो फैट्स हैं जो आपने खाए वो स्टमक के अंदर ही डाइग्लिसराइड में कन्वर्ट हो जाते हैं और जो फैटी एसिड्स हैं उनको बनने की प्रक्रिया चालू हो जाती है। जैसे ही ये जो फैटी मटेरियल है ये स्टमक से आगे की उसमें जाता है इंटेस्टीन में, ये वास्तव में फैटी एसिड्स में कन्वर्ट होने लगता है। एंड साइंटिफिकली आपके खाने के 2 से 4 घंटे के अंदर पूरा का पूरा जो फैट, फैट है वो वास्तव में फैटी एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। नाउ अगर आप ध्यान से देखें कि ये कहां से कैसा कैसा हुआ, आपने जो खाया तो मुंह में सलाइवा है, उस सलाइवा ने, सलाइवा ने इसको जो है ब्रेक डाउन किया, इसके बाद ये स्टमक में पहुंचा, वहां इसका ब्रेक डाउन किया गया, उसको कन्वर्ट डाइग्लिसराइड में किया गया। इसके बाद ये ड्यूोडेनम इंटेस्टीन में पहुंचा। जब ये इंटेस्टीन में पहुंचा तो इसको तीन चीजों की सबसे ज्यादा मदद मिली। नंबर 1, जो लिवर है उससे बाइल आया, जिसे आप पित्त समझते हैं, जो बाइल आया उसने फैट को डाइजेशन में हेल्प किया। आपने जो आपका जो पेनक्रियाज है या अग्नाशय है उसने पेनक्रियाटिक जूस भेजा, जो पेनक्रियाटिक जूस है उसमें जो लाइपेज है उसने वास्तव में फैट को ब्रेक डाउन किया। एंड अल्टीमेटली जितना भी आपने फैट खाया है वो कन्वर्ट हो गया फैटी एसिड्स में। और जब फैटी एसिड में कन्वर्ट हुआ तो ये ट्राइग्लिसराइड, डाइग्लिसराइड इसमें जो कन्वर्ट हुआ, इंटेस्टीन ने वास्तव में इसको एब्जॉर्ब किया। जब ये इंटेस्टीन एब्जॉर्ब करती है तो एब्जॉर्ब करने के बाद एक जो है ना वेन होती है जिसे कहते हैं पोर्टल वेन, जिसका काम है कि जो भी एब्जॉर्ब मटेरियल है या न्यूट्रिएंट्स हैं उनको एब्जॉर्ब करने के बाद सीधा उसको लिवर में भेजे। और जब ये लिवर में भेजती है तो लिवर वास्तव में ये जो फैटी एसिड्स, ट्राइग्लिसराइड्स, डाइग्लिसराइड्स ये पहुंचते हैं, इनको अपने हिसाब से यूटिलाइजेशन करने लगती है। तो अगर हम ध्यान से देखें तो जो फैट जो डाइजेशन की प्रोसेस है वो मुंह से चालू होती है, खाने की थैली डाइजेस्ट करती है, इंटेस्टीन डाइजेस्ट करती है, इसके लिए बाइल चाहिए और इसके लिए पेनक्रियाटिक जूस चाहिए। ये पांच चीजें मिला के वास्तव में हमारा जो फैट की डाइजेशन की जो प्रक्रिया है इसको वास्तव में ठीक करती हैं। तो किसी भी स्टेज पर अगर ये पांच चीजों में कहीं कोई प्रॉब्लम खड़ी होगी तो जो फैट की डाइजेशन की जो प्रक्रिया है वो गड़बड़ा जाएगी। अगर फैट की डाइजेशन की प्रक्रिया गड़बड़ाएगी तो उसके जो साइड इफेक्ट्स हैं वो आपकी बॉडी में दिखाई देंगे। तो इसलिए फैट की डाइजेशन की जो प्रक्रिया है आपको ठीक से समझना चाहिए। अगर fat digestion की जो प्रक्रिया है उसको समझने में ये वीडियो, वीडियो आपको हेल्प करता है तो इसको जरूर सब्सक्राइब करें। मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.